Bayley ने अपने WWE के करियर के अंदर दो बार स्मैकडाउन वुमेन्स चैम्पियनशिप, एक बार रॉ वुमेन्स चैम्पियनशिप एंड दो बार वुमेन्स टैग टीम चैम्पियनशिप जीती है। साथ ही में उन्होंने वन टाइम वुमेन्स का एम आई टी बी कॉन्ट्रैक्ट भी जीता है। इवन जब लास्ट टाइम जब Bayley ने जो है एक चैम्पियनशिप जीती थी तो 11 अक्टूबर 2019 था। इसके बाद ना ही Bayley ने कोई भी वुमेन्स चैम्पियनशिप को कैप्चर किया है, ना ही रॉ वुमेन्स चैम्पियनशिप, ना ही स्मैकडाउन वुमेन्स चैम्पियनशिप। एंड जब Bayley जो है दो बार स्मैकडाउन वुमेन्स चैम्पियन बनी थी तो जो कंबाइन उनकी दो टाइटल रेन थी वो थी 520 दिनों की, जो कि सबसे ज़्यादा है पूरे स्मैकडाउन के और वुमेन्स चैम्पियनशिप के हिस्ट्री में, कि वो longest reigning SmackDown women's champion भी रही है। एंड अब ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अभी लगभग तीन साढ़े तीन साल से ज़्यादा हो चुका है कि Bayley ने अब तक एक भी चैम्पियनशिप नहीं जीती है। और यहाँ पर हमने देखा कि जो है डैमेज कंट्रोल फॉर्म करती है एक फैक्शन Bayley, जब वो अपना समर स्लैम के अंदर कमबैक करती है। फिर लग रहा था कि जो ये सारी चीज़ें सही हो जाएंगी एंड फिर वो जो आते साथ टाइटल पिक्चर में एंटर करी थी एंड उन्होंने जो है मल्टीपल टाइम जो है चैम्पियनशिप के पीछे चीज़ किया एंड बहुत बार, तीन बार I think उन्होंने जो है मैचेस के लिए मैच किया, कम्पीट किया बियांका बेलेयर के अगेंस्ट, लेकिन सभी मैचेस में वो जो है हारी एंड उन्होंने एक भी बार जो है रॉ वुमेन्स चैम्पियनशिप को जीता नहीं। बहुत क्लोज आ गई थी विक्ट्री के, लेकिन फिर भी वो चैम्पियन नहीं बन पाई। फिर इसके बाद हम जो देखते हैं कि जो डैमेज कंट्रोल है यानी इयो स्काई एंड डकोटा काई, ये दोनों जो है टैग टीम चैम्पियंस बनती है, हारती है फिर चैम्पियंस बनती है। दो बार तो वो जो है वुमेन्स टैग टीम चैम्पियनशिप को भी जीतती है, लेकिन Bayley जो है वुमेन्स चैम्पियनशिप को नहीं जीत पाती है। एंड अभी जो है रिसेंट टाइम में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो है अभी के जो सुपरस्टार्स है वो जो है ज़्यादा आने वाले टैलेंट्स को ओवर कर रहे हैं। एंड बहुत सारे इसके करंट एग्जांपल्स भी है, जॉन सीना देख सकते हो, ब्रॉक लेसनर वगैरह बहुत सारे हैं। लेकिन यहाँ पर जो है Bayley इस न्यू जनरेशन को जो है साथ में लेकर एक फैक्शन बना रही है जो कि आने वाले टाइम में फ्यूचर होने वाला है वुमेन्स डिवीजन का। जैसे कि देख ही सकते हो जो इयो स्काई है वो है अभी वुमेन्स चैम्पियन। तो यहाँ पर देखें तो अभी जिस तरीके से ये चीज़ें चल रही है काफ़ी अच्छी है, लेकिन जो डैमेज कंट्रोल है वो पूरा काफ़ी अच्छा फैक्शन है, लेकिन जो Bayley है उसके अंदर अब उनको जो एक चैम्पियनशिप मिलनी चाहिए या फिर कहते हैं अच्छा पुश मिलना चाहिए। ओवरऑल बात करें पूरे डैमेज कंट्रोल की तो काफ़ी अच्छा डैमेज कंट्रोल को पुश मिल रहा है, WWE अच्छे से इनको जो है बुक कर रही है। एंड हम देखें कि जो है WWE main event scenario में भी डैमेज कंट्रोल वगैरह को डाल रही है, तो अच्छी बुकिंग तो हो रही है। लेकिन अगर हम लोग अगर देखें तो अभी फ़िलहाल जो है इस तरीके से कायरी सेन का एडिशन हो चुका है, आस्का का भी एडिशन हो चुका है डैमेज कंट्रोल में। तो ये सभी चीज़ें देखें तो ये सारी चीज़ें जो है Bayley को पसंद नहीं आ रही। एंड डायरेक्टली देखें तो यहाँ पर ये टर्न WWE को करना चाहिए एंड फिर जो है यहाँ पर Bayley अलग हो जाएंगे डैमेज कंट्रोल से एंड फिर जाकर उनको जो एक पुश देना चाहिए, चाहे एक बेबी फेस सुपरस्टार दिखो या फिर हील। एंड इसके बाद मेरे ख्याल से WWE को उनको एक पुश देना चाहिए एंड फिर जाकर वो जो है अगर डैमेज कंट्रोल के साथ फ्यूड करती तो यहाँ पर ऑड्स उनके साथ नहीं होंगे एंड फिर मे भी वो जो है दूसरे ब्रांड में जा सकती, फिर जाकर वहाँ पर वो टाइटल के पीछे जा सकती है। तो यहाँ पर एक अच्छा WWE को उनको एक पुश देना चाहिए एज एक सिंगल सुपरस्टार एंड ये चीज़ें तभी होगी जब वो डैमेज कंट्रोल से बाहर जाएगी एंड फिर WWE अच्छा खासा उनको पुश दे सकती है, जिसके कारण जो उनका अभी देखे तो अभी के टाइम पर जो अभी मोमेंटम कह सकते हो जो कि डाउनफॉल में जा रहा है वो WWE को बढ़ाना चाहिए एंड उसको और भी आगे लेकर जाना चाहिए। एंड अगर देखें कि उनको एक सिंगल राइवलरी भी इतनी अच्छी नहीं मिली है, बेकी लिंच के साथ उनकी मंडे नाइट रॉ पर काफ़ी अच्छी एक राइवलरी भी रही थी रिसेंट टाइम में, स्टील केज मैच भी उनका हुआ था एंड साथ ही में जो है ये कुछ ऐसी राइवलरीज हैं एंड ट्रिश स्ट्रैटस के साथ भी उनका मैच हुआ, WWE करवा सकती थी लेकिन वो हुआ नहीं एंड काफ़ी अच्छे WWE सिंगल मैचेस भी उनके साथ कर सकती है एंड एक अच्छी खासी स्टोरी लाइन उनके साथ भी WWE बना सकती है दोनों ही ब्रांड्स की तरफ। एंड यहाँ पर WWE अच्छी उनके साथ स्टोरी लाइन कहानी भी बना सकती है। लेकिन अभी फ़िलहाल देखें तो अभी मेरे ख्याल से डेफिनेटली Bayley को एक पुश की ज़रूरत है एंड इसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है बताना आप लोग कमेंट के अंदर एंड यहाँ पर आपका कोई टॉपिक होगा तो वो भी बताना कमेंट के अंदर। बाकी आपको क्या लगता है कि Bayley को WWE के अंदर पुश मिलना चाहिए या फिर नहीं। वेल आज की फ़िलहाल ये वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।